दिल्ली की कमान अब आतिशी के हाथों में होगी। जी हाँ, दिल्ली के नए मुख्यमंत्री के रूप में अब आतिशी दिखेंगी। Arvind Kejriwal के बाद अब दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी का बनना तय है। उनके शपथ लेने की अब तारीख भी सामने आ गई है। मंगलवार को एलजी से मिलकर सीएम बनने का दावा पेश किया। वहीं Arvind Kejriwal ने मुख्यमंत्री पद का इस्तीफा भी एलजी को सौंप दिया था।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। दिल्ली के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। पहले दिल्ली के Arvind Kejriwal मुख्यमंत्री थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। उनकी जगह में दिल्ली के जो नए मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है Aatisi Marlena. जी हाँ, Aatisi Marlena आप विधायक के जो नेता है उन्होंने अपना नेता चुना है और अब दिल्ली का अगली जो मुख्यमंत्री होंगे वो होंगे Aatisi Marlena. जी हाँ, Aatisi Marlena वो 2018 से आप में है और उन्होंने कई सरकारी विभाग भी उन्होंने संभाले हैं और अब वो दिल्ली का तीसरा महिला मुख्यमंत्री बन गई है। जी हाँ, एक विवाद खड़ा हो गया है, उनके ऊपर यह आरोप लगाया जा रहा है कि दिल्ली के जो नए मुख्यमंत्री है वो एक Christian है, वो एक ईसाई है। इस प्रकार से उनके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा है क्योंकि जो उनका जो सरनेम है वो है मार्लेना। जी हाँ, मार्लेना सरनेम होने के कारण उनके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा था कि जो आतिशी है उन्होंने धर्म परिवर्तन कर लिया है और वो एक ईसाई है, इसलिए जब वो राजनीतिक में आया तो उन्होंने अपना जो सरनेम है उसको हटा दिया और केवल आतिशी ही नाम दिया है। इस प्रकार से कई जो राजनीतिक दलों का उनके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि वोट के लिए उन्होंने क्या कर दिया, अपना जो सरनेम है उसको हटा दिया है और वो एक पंजाबी हिंदू है, लेकिन फिर भी उनके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा। सीएम Aatisi Marlena ने ये कहा था कि मैं हिंदू हूँ, पंजाबी राजपूत हूँ, इस प्रकार से उन्होंने कहा था। जब उन्होंने 2019 में नामांकन भरा था तो उस समय उन्होंने अपना नाम था वो Aatisi Marlena बताया था, लेकिन उसके बाद कई लोगों ने उनके ऊपर आरोप लगाया कि ये Christian है, इसलिए उन्होंने अपना सरनेम है वो हटा दिया। हालांकि वो बताते हैं कि मेरा जो सरनेम है वो माता पिता ने दिया है, इस प्रकार से बताया जा रहा है, लेकिन फिर भी ये जो विवाद है वो खड़ा हो गया है और अभी वो दिल्ली का नए सीएम बन चुके हैं, इसलिए ये विवाद और भी बढ़ता जा रहा है। अभी आप हर एक न्यूज़ में, सोशल मीडिया में अगर आप Aatisi Marlena करके लिखेंगे तो आपको वही दिखाई देगा कि क्या Aatisi Marlena एक Christian है, उनकी जाति क्या है, उनका धर्म क्या है, उनके ऊपर ईसाई होने का या Christian होने का आरोप लगाया गया है, इस प्रकार से बताया जा रहा है। अब वो मार्लेना जो सरनेम है उसको हटा दिया है और अब केवल आतिशी ही नाम वो लिखती है। अभी उन्होंने किस कारण से ये सरनेम हटाया है वो वो ही जानते हैं, लेकिन Aatisi Marlena जो कि दिल्ली का जो नए सीएम है उनके बारे में अगर उनका बैकग्राउंड देखें तो उन्होंने दिल्ली में सन स्टीफन कॉलेज से उन्होंने पढ़ाई की है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ाई की है। जी हाँ, और उन्होंने दिल्ली में कई सारे विभाग भी संभाले हैं और अंत में अभी जब तक चुनाव नहीं होगा तब तक ये Aatisi Marlena जो कि सीएम है वो बनी रहेगी। दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनी है। परमेश्वर का वचन कहता है कि जो भी अधिकारी है वो परमेश्वर की ओर से ठहराया गया है। सीएम आतिशी के पेरेंट्स ने उनके नाम के साथ कोई सरनेम नहीं लगाया, बल्कि पूरा नाम उनका Aatisi Marlena रखा। सरनेम की जगह मार्लेना लगाने की कहानी, सरनेम की जगह मार्लेना उन्होंने क्यों लगाया? उनके जो पिता है वो लेफ्ट विचारधारा को पसंद करते हैं और मार्क्स और लेनिन से प्रभावित थे, इसलिए दोनों को मिलाकर अपनी बेटी का नाम आखिरी में सरनेम की जगह मार्लेना लगाया। अब वो नाम हो गया पूरा Aatisi Marlena. अभी उन्होंने मार्लेना लिखना छोड़ दिया है। ये साल 2019 में लोकसभा चुनाव में जब आतिशी मैदान में उतरी तो विपक्षियों ने उनके नाम को मुद्दा बनाते हुए उन्होंने ईसाई करार दे दिया था कि Aatisi Marlena एक ईसाई है, Christian है। मार्लेना सरनेम से ऐसा भ्रम भी हुआ और सोशल मीडिया पर खूब वायरल किया गया। इसके बाद आतिशी ने अपने नाम के आखिर से मार्लेना को हटाने का फैसला लिया। आप सभी को जय मसीह की, प्रेज लॉर्ड।